नया साल शुरू हो चुका है नया साल के जशने के बीच आम लोगों के लिए बुरी खबर भी है एक जन्वरे से आम लोगों की रोज मर्रा से जुड़ी कुछ चीज़ें महंगी हो जाएंगी नया साल आम जटा के जेब पर भारी पढ़ने वाला है इसमें बाइक से लेकर बी के आकार में कुछ बदलाओ कर सकती हैं FMCC कंपनियों कुछ महीरों पहले इस वात के संकेत दे दिये थे तहने का मतलब यह है कि नए साल में स्टैक नम्कीन फ्रोजन फूड केक साबोन रेडी टू इट मिल्स बिसकिट समित अन्य चीज़ें महंगी हो जाएंगी तेल विपन करती है तो आम लोगों को पैटोल और डीजल पर प्रीमियम देना पड़ सकता है उब भोकता उंको पैटोल और डीजल के खुद्रादाम पर क्रमशाज सी पैसे और डेट उपे प्रति लीटर के करीब प्रीमियम अगले पास साल तक चुकाना पड़ेगा इसके लावा यह कार लेने की सोच रहे हैं तो आपको महिंका पड़ सकता है नए साल में मारुती समेत अधिकतर आटो कंपनियों ने कार या बैक्स कीमते बढ़ा दी है वही साल 2020 में पांच स्चार फ्रेज और एसे कीमते भी बढ़ने वाली है दरसल नए साल में नया एनरजी लेवलिंग न महंगा ौने की संभावना है भी मा कम्पनियों को रइगूलेटर करने वाली संस्थाद जरड़ा के आदेश के मताबिक नहे साल में जीवन पीमा पॉलिसी के नियम बदल जायेंगे यह बदलाव के वल लिंक्ड नॉन लिंक्ड जीवन बीमा पॉलिसी में होगा नए नियम सफर भी महगा हो जाएगा रेलवे बोर्ड के चेर्मेन वी के यादों ने इस बात के संके दी दिये हैं पिर रेलवे बोर्ड यात्री और माल ढुलाई भाड़े को मौजूदा हालात के हिसाब से तरक संगत बनाने जा रहा है उन्हों ने कहा कि काफी दिरों से यात्रे किराय में बढ़ोत्री नहीं हुई है जबकि रेलवे का खर्च बढ़ता जा रहा है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस तबेल आइकन फोर मौर अपडेट्स